नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है मैं बाउन्टो स्पीड से सर्वेस मैं बात करने ओला हूँ हीरो स्प्लेंटर प्लस 2022 मॉडल की इसमें क्या अपडेट्स हुए हैं और आप इस बाइक को जो आप देख रहे हैं हीरो की ब्लैक एडिशन इसको करवा सकते हैं जैसे कि आप इस स्क्रीन पे देख रहे हैं हीरो के करवा सकते हैं हीरो के इस बाइक में अपडेट्ट क्या हुए हैं 2020 में और आपको आन रोड कीमत क्या मिलने वाली है इस बॉच्के और इस mileage related और हो सके तो आपको मैं इसमें कि कितना आपको डाउन पेमेंट देने के बाद आपको ये बाइक मिल सकती है अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और फ्रंट से आपको कुछ ऐसे देखने को मिलती है फ्रंट में आपको हाइलोजन सेट अप ही देखने को मिलेगा और इंडिकेटर्स आप देख सकते हैं हाईलोजन इंडिकेटर्स भी आपको इसमें देखने को मिलेगा अब टैर साइज की बात करें तो आस्σι सो अथारा के फ्रंट में टैर मिलेंगे जो की 18 इंच के अलाउ के साथ हाती है और इंडिकेटर्स की बात करें तो बल्ब टाइप क स्टीकरिंग देखने को मिलेगी जिसमें आपको स्प्लेंटर लिखा हुआ है अब बात करते हैं इसके इंजन की तो इसमें 97 CC का आपको BS6 इंजन देखने को मिलता है चुकि fuel injector के साथ आता है और आप देख सकते हैं इसमें की की सुब्धा भी देखने को आपको मिलती है बहुत सारी कंपनिया की खटा रही हैं लेकिन hero अपनी सभी बाइकों में यहां दकी 160 CC तक की सभी बाइकों में किक देती है hero bike company और बात करते हैं इसके catalytic converter की तो उसमें भी hero company ने cover दिया हुआ है अब बात करते हैं right side से इसके look की तो आप right side से देख सकते हैं यह bike बहुत लोगों को बहुत पसंद आती है कि इसी वज़ा से यह बहुत जादा cell भी होती है अब इसके meter console की बात करते हैं तो इसमें आपको analog meter console ही देखने को मिलता था और BS6 होने की वज़ा से इसमें engine mall function light और i3S की light और यहां पे neutral की light और pass high beam का indicator भी देखने को मिलता है और यह रहे इसके mirrors अब बात करते हैं इसमें 2022 के आप कैसे पहचानेगे जो यह i3S का button है और जो आपके self switch है यह थोड़ी से चौड़ी हो चुकी है 2021 वाले model में और 2022 वाले में यह बदला हुआ है मैं आपको बताता चलूँगा कि आपको क्या-क्या बदला हुए है 2022 वाले model में और यह रहा है इसका tank और tank में आप जानते ही है कि इस splinter की यह USP रही है कि ऐसी यह देखने को मिलती है double cap के साथ एक lock वाला और दूसरा जो आप धककन से unlock करते है और इसके suspension की बात करते है तो वही पुराना suspension आपको देखने को मिलता है और पीछे भी 818 के tear आपको इसमें देखने को मिलते हैं और जो की यह पार करते हैं बहुत सारी बाइके इसलिए थोड़ी सी गंदी हो रखी है और seat की बात करें तो seat में भी थोड़ा सा hero वालों ने improvement किया है इस 2022 वाले में थोड़ी सी अब यह बोलते हैं कि gel technology यूज़ करने लग गए है अपनी यूटूब में अब मैं आपको दिखाता हूँ पीछे से इसका कैसा लुक आता है आप देख सकते हैं कि seat की length बहुत ही अच्छी है और बहुत ही broad seat है इसकी अब all black में आपको यह bike कैसे लग रही है हमें कमेंट करके जरूर बताएं अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को इस like करके और हमारे चैनल को subscribe करके हमारों साथ जरूर बढ़ाएं अब इसमें एक features और आ गया है engine cutoff function engine cutoff कैसे काम करते हैं वह मैं आपको पताता हूँ अगर आपका stand down है अगर आपने bike को start करते हैं और gear लगाते हैं तो आपकी bike बंद हो चाहिए यह बहुत ही अच्छा safety features है और यह अब 2022 में hero की सभी bikeों में लगबग आ चुका है अब hero HF Deluxe में और Splendor दोनों ही bikeों में आ चुका है मैं दोनों की वीडियो जल्द ही अपने चैनल पर डालने वाला हूँ तो ज़रू से subscribe कर लें और यह भी जो आप bike स्क्रीन पर देख रहे हैं यह भी engine cutoff function वाली ही bike है और मैं आपको आगे दिखाने की कोसिस करता हूँ कि यह कैसे काम करता है